यमना, सर्यू, छिपरा, मन्दाकनी, नर्वदा जितनी पवित्र नदी होती है इन नदियों में आप लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हो कि दोने में दिया लेते हो और दोने में दिया लेकर उसको रखकर और आप नदी में दिया जलाकर बहा देते हो श्यू महापुराण की कथा इसकी महत्वता नहीं कहती श्यू पुराण कहती है गंगा मा है नर्वदा मा है छिपरा मा है सरियू मा है तुमारी सास कहीं बेठी हो एक काम करना जैसे तुम गंगा जी में दिया रख देती हो पानी में सरी यूजी में दिया रख देती हो पानी में उसी तरह सास के सिर पे दिया जला के धर दो बोलो धर सकते हो जब धीरे धीरे दिये में आग लगेगी दिया जलते जलते दोने में आग लगेगी दोना जलेगा और तुमारी सास का फिर सिर जलना प्रारंब होगा अच्छा लगेगा? नहीं गंगा में दिया छोड़ा दिया जलते जलते हवा में दोना जला दोना जला तो वो गंगा का जल में चोट पहुची गंगा करती है तो पुन्य कमाने आई थी और मुझे आग लगा के जा रही है पवीत्र नदी को शुद्ध रखिये उसमें पवीत्रता का विशेज ज्यान रखिये यहां तक शुमाहपुरान की कथा कहती है अपने इस्नान के कपड़े भी अगर तुम घाट पर किसी के कहने पर छोड़ कर आ रहे हो कई लोग कोई के देता है तुमारे उपर यह रोग लग गया तुमारे उपर यह बिमारी हो गई नदी पे नहाने जाना अपने कपड़े छोड़ कर आ जाना पहले तो महराज ढूंडो जिसने कहा कि पवीत्र नदी पर अपने कपड़े छोड़ कर आओ नदी को हमेशा पवित्र नदी को पवित्र रहने दो मेरे राम जी जब चित्र कूठ होते हुए चले गए मेरे राम जी जब आयोध्या से लंका तक गए बीच में इतनी पवित्र नदी पड़ी थी मेरे राम जी ने एक जगहा पर अपने बस्तर को नहीं छोड़ा वो मेरे राम थे, जो मार्ग बताते जा रहे थे, और आज के जमाने में, लोग एक जनी ने दिया जला के छोड़ा, बड़ी खुसुई, वो भेरिया, वो भेरिया, वो भेरिया, वो भेरिया, इत्ती दूर तक चले गया, अब गंगा जी ने भी कह दिया, अब की तो आ गई, कि अगली बारा इत्ती प्लानिंग करें हरी द्वार जाओंगी हर बार प्लान बनाती थी बद्रिनात जाओंगी के दानत जाओंगी हर बार प्लान बनाती थी अपकी बार जाओंगी अपकी बार जाओंगी भगवान घर में एसी बांधा लाके रख देता कि तुम्हें हरी द् नहीं अब सोचती में बस एक ही बार होके आई फिर तो मेरा जाना ही नहीं हुआ कभी तुमने गंगा जी से पूछा कि बार बार जाना क्यों नहीं हो रिया गंगा जी खुद नहीं बुला रहे आग लगा के चली जाएगी गंगा जी खुद नहीं बुला पवित्रता का ध्यान रखिए हम उसकी शुद्रता का ध्यान गंगा यमना सर्यू सर्वसती छिपड़ा आधित को कैसे कैसे पवित्र रखना